तो दोस्तों, आज जिस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, उसका नाम आपने कभी ना कभी तो सुना ही होगा। तो मूवी का नाम है Fifty shades of grey और ये रिलीज हुई थी ईयर 2015 में। मूवी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आपको इसमें बड़ा मजा आने वाला है। चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम मूवी को स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले दोस्तों, ऐसी ही और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग Movies को देखने के लिए हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यदि आप स्लैशर कॉन्टेंट में इंटरेस्टेड हो तो हमारे नए वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं एना नाम की एक लड़की को, जो बेचारी बड़ी घबराई हुई है और एक ऑफिस के अंदर चली आई है, जिसके बाद वो एक बंदे का interview लेती है। दोस्तों, इसका नाम क्रिस्टीन है और ये उससे काफी अजीब अजीब तरह के और वियर्ड टाइप के क्वेश्चन पूछ रही है। इवन हम इसके चेहरे पर भी देख पा रहे हैं कि ये क्वेश्चन पूछना नहीं चाहती, परंतु ये इतनी ज्यादा घबराई हुई है कि इसके मुंह से उल्टे सीधे क्वेश्चन निकल रहे हैं। परंतु यहाँ पर क्रिस्टीन उसके सवालों का बहुत ही पोलाइटली जवाब देता है और इसके साथ बहुत ही फ्रेंडली बिहेव करता है। इसके साथ साथ हम देख पा रहे हैं कि क्रिस्टीन शायद उसे कहीं ना कहीं पसंद भी करने लगा है, क्योंकि वो उसकी बातों को काफी इंटरेस्ट लेकर के सुन रहा था और अपना कीमती समय उसके साथ फालतू की बातों में वेस्ट कर रहा था। खैर, यहाँ पर एना हमें बताती है कि वो एक स्टूडेंट है, ना कि कोई जर्नलिस्ट। वो तो बस यहाँ पर इस वजह से आई है क्योंकि जो उसकी roommate है उसकी आज तबीयत बहुत खराब है और उसे ही आना था क्रिस्टीन का interview लेने के लिए, पर उसकी तबीयत खराब होने की वजह से वो आ नहीं पाई और यही रीजन है कि वो अपनी फ्रेंड का नाम लेकर के यहाँ पर आई है। पर क्रिस्टीन को इस बात से कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, वो उसके साथ बातें करता है और जब एना घर जा रही थी तो वो उसके क्वेश्चन पेपर्स वाला पेपर ले लेता है और यहाँ पर जैसे ही वो घर पहुंची तो उसकी फ्रेंड उससे बहुत खुश होती है, कहती है तुमने तो बहुत अच्छा काम किया। एना बेचारी बड़ी कंफ्यूज है कि उसने तो बड़ा गंदा काम किया है, वो तो उल्टे सीधे क्वेश्चन पूछ रही थी, पर इसकी फ्रेंड इतनी खुश क्यों है। जिस पर उसकी फ्रेंड बताती है जो क्वेश्चन पेपर मैंने तुम्हें दिया था क्वेश्चन पूछने के लिए, उसका ईमेल मुझे क्रिस्टीन ने दे दिया है, जिसमें सारे क्वेश्चंस के आंसर लिखे हुए हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि एना पार्ट टाइम जॉब भी करती है, जहाँ पर जब वो अपने जॉब पर थी तभी क्रिस्टीन गलती से वहां पर आ जाता है। वो जब एना को ऐसे देखता है तो उसके साथ बातें करना स्टार्ट कर देता है। एना को भी उससे बात करके अच्छा लग रहा था, पर बातों ही बातों में एना को याद आया कि वो interview तो ले आई थी, पर उसके पास कोई भी फोटो नहीं है क्रिस्टीन की उस interview में लगाने के लिए, जिस पर क्रिस्टीन भी उससे फोटोशूट के लिए हाँ कर देता है, पर एक शर्त रखता है कि मैं फोटोशूट तभी कराऊंगा जब तुम मेरे साथ कॉफी पीने जाओगी। अब फोटोशूट तो करवाना ही है, तो वो भी इसके लिए हाँ कर देती है। खैर फोटोशूट कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद वो दोनों कॉफी पीने जाते हैं। यहाँ पर वो एक दूसरे से काफी बातें करते हैं, एक दूसरे को अच्छे से समझते हैं, तो एना भी उसे कहीं ना कहीं लाइक करने लगी है, तो इसीलिए वो उससे शादी से रिलेटेड बातें करने लगती है। पर यहाँ पर क्रिस्टीन को शादी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था, तो वो उससे ये कह देता है कि हम लोग आज के बाद कभी नहीं मिलेंगे। एना ये सुनकर के बहुत टूट जाती है और गुस्से में उससे बाय बोलकर वहां से निकल जाती है। इसके बाद अगले दिन एना अपनी फ्रेंड के साथ एक क्लब में गई हुई थी, तो वो काफी ज्यादा ड्रिंक कर लेती है और जब उसने काफी ड्रिंक कर ली थी तो क्रिस्टीन का उसके पास फोन आता है, जिसने उसका हाल चाल लेने के लिए उसे फोन किया था। पर जब उसे पता चला कि एना ने इतनी ड्रिंक कर रखी है और वो घर से बाहर है, तो वो उसे लेने के लिए उसी क्लब में पहुंच जाता है। वो यहाँ से एना को पिक करके सीधा अपने घर लेकर आया था, पर जब सुबह एना की उतरती है तो उसे पता चला कि वो पूरी रात क्रिस्टीन के घर में थी।
ये सुन करके उसकी थोड़ी सी फटने लगी कि क्रिस्टीन ने रात भर क्या किया होगा, पर क्रिस्टीन उसे भरोसा दिलाता है कि मैंने कुछ भी तुम्हारे साथ गलत नहीं किया। और यहाँ पर वो उसे अच्छे से ब्रेकफास्ट कराता है और उससे बातें वगैरह करके घर छोड़ने के लिए निकलता है और लिफ्ट में ही वो दोनों किस करते हैं। खैर, चुम्मा चाटी के बाद वो उसे घर पर छोड़ देता है और उससे प्रॉमिस करता है कि हम लोग कल फिर मिलेंगे। जिसके बाद एना अपना काम वगैरह फिनिश करके जब स्टोर से बाहर निकल रही थी तो बाहर उसे क्रिस्टीन का बॉडीगार्ड मिलता है, जो उसे अपने साथ क्रिस्टीन के पास ले जाता है। क्रिस्टीन जो कि एक चॉपर के पास खड़ा हुआ था, वो उसे चॉपर में बैठाल करके अपने घर ले आता है। यहाँ घर पहुँच करके उसने एना को एक कॉन्ट्रैक्ट दिया साइन करने के लिए। कॉन्ट्रैक्ट में काफी अजीब अजीब तरह की बातें लिखी हुई थी। खैर, एना कॉन्ट्रैक्ट तो साइन नहीं करती है, पर वो उसके साथ उसका घर देखने निकल जाती है। यहीं पर ही क्रिस्टीन उसे एक रूम में ले जाता है जिसका नाम था रेड रूम। यहाँ पर बहुत सारे टॉर्चर करने के अलग अलग हथियार रखे हुए थे। एना पूछती है कि ये सब कुछ यहाँ पर क्या कर रहा है, तो क्रिस्टीन कहता है कि मुझे इन सब का शौक है। और यहीं पर ही बातों ही बातों में एना उससे रिलेशनशिप में आने के लिए बोलती है। क्रिस्टीन भी इस चीज के लिए मान जाता है, पर वो कहता है कि मैं किसी के साथ भी पेलन कार्यक्रम नहीं करता। एना उसे समझाती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, हम लोग रिलेशनशिप में आएंगे तो पेलन कार्यक्रम तो करना ही पड़ेगा ना। पर क्रिस्टीन कहता है कि नहीं, मुझे इन सब का शौक नहीं है, बस मुझे जिन चीजों का शौक है बस मैं वो चीजें रिलेशनशिप में आकर के कंप्लीट करूंगा। वो सभी चीजें कॉन्ट्रैक्ट में लिखी हुई हैं। पर एना को ये सब चीजें घंटा समझ नहीं आ रही थी और वो उससे कहती है कि मैंने अभी तक किसी के साथ भी पेलन कार्यक्रम नहीं किया। ये सुनकर के क्रिस्टीन को काफी अजीब लगता है, तो वो तुरंत ही उसके साथ चुंबन क्रिया करता है और इसके बाद वो दोनों पेलन क्रिया करते हैं। उनकी पेलन क्रिया पूरी रात चलती है, जिसके बाद वो जब सुबह उठते हैं तो फिर से उनकी पेलन क्रिया चलती है। इसके बाद वो दोबारा फिर से करते हैं, परंतु इससे पहले ही क्रिस्टीन की मॉम वहां पर आ गई और इस वजह से उनके गर्म तंबू पर ठंडा पानी फिर जाता है। खैर, उसकी मॉम जब एना से बात वगैरह करती हैं तो उन्हें एना बहुत पसंद आती। इसके बाद क्रिस्टीन उसे घर पर ड्रॉप कर देता है। वहां से जाते समय क्रिस्टीन एना को वो कॉन्ट्रैक्ट भी दे देता है जिसमें उसकी सारी शर्तें लिखी हुई थी। एना घर आकर के जब उस कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ती है तो उसके अंदर काफी दर्दनाक शर्तें लिखी हुई थी, यानी एक तरह से बोले तो वो टॉर्चर करने का कॉन्ट्रैक्ट था। एना को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती कि वो किसी के साथ रिलेशनशिप में इसलिए आए कि वो उस पर टॉर्चर कर सके, इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो इस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन ही नहीं करेगी। इसके बाद अगले दिन उसने क्रिस्टीन को ये भी बता दिया कि वो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन नहीं करेगी। इसलिए रात में क्रिस्टीन उससे मिलने के लिए आता है और उसकी मर्जी से ही उसे बेड पर बांध करके उसके साथ पेलन कार्यक्रम करता है। एना को भी इस पेलन कार्यक्रम के बाद उससे प्यार जो था वो काफी बढ़ जाता है और वो अब किसी भी कंडीशन में क्रिस्टीन को छोड़ना नहीं चाहती। तो वो उससे कहती है कि ठीक है, मैं तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट तो साइन कर दूंगी, पर उससे पहले तुम्हें मुझसे मिलना पड़ेगा। जिसके बाद अगले दिन एना उससे मिलने के लिए जाती है और यहाँ पर वो उसके कॉन्ट्रैक्ट से कई सारी शर्तों को हटवा देती है, क्योंकि दोस्तों वो शर्तें काफी ज्यादा दर्दनाक थी। क्रिस्टीन भी उसकी खुशी के लिए इन सभी शर्तों को हटाने के लिए रेडी हो गया था, पर अभी भी एना थोड़ा सा डाउट में थी तो वो कॉन्ट्रैक्ट में साइन नहीं करती। जिसके बाद क्रिस्टीन उसे बाहर छोड़ने आता है और उसकी छोटी सी कार में उसे बिठा करके उसे बाय बाय कर देता है। इसके बाद हम देखते हैं कुछ दिन बीत चुके हैं और एना अपनी पढ़ाई पर ज्यादा फोकस करने लगी है, इसलिए वो क्रिस्टीन से मिल ही नहीं पा रही। खैर, आज उसका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर क्रिस्टीन भी आया हुआ है उन बच्चों को ग्रीट करने के लिए। तो एना जब क्रिस्टीन को देखती है तो वो उसके साथ मिलती है और यहीं पर उसे पता चला कि क्रिस्टीन ने उसकी पुरानी कार को हटवा करके उसे एक नई कार गिफ्ट की है। क्रिस्टीन ये देख करके खुश तो बहुत होती है, परंतु वो बहुत असमंजस में भी फंस जाती है। तो जब रात में वो अपनी मॉम से बात कर रही थी तो उसकी मॉम पहचान लेती है कि उनकी बिटिया बड़ी असमंजस में है, तो वो उसे बुला लेती है अपने पास। एना भी क्रिस्टीन को बिना बताए वहां पर पहुंच जाती है। क्रिस्टीन को जब ये पता चला कि वो अपनी मॉम के पास है तो वो भी जल्दी से वहां पर पहुंच जाता है, जिसके बाद वो दोनों वहां पर पेलन कार्यक्रम करते हैं और अगले ही दिन क्रिस्टीन वापस आ जाता है, जिसके कुछ दिनों के बाद एना भी वापस आ गई। तो क्रिस्टीन एना को अपनी पूरी फैमिली से मिलवाता है। खैर एना को भी उसकी फैमिली से मिलकर के बहुत अच्छा लगता है, पर एना इस चीज को लेकर के बड़ी कंफ्यूज है कि क्रिस्टीन उसके साथ नॉर्मली रिलेशनशिप में क्यों नहीं रहना चाहता, उसे टॉर्चर करके आखिर मिलेगा क्या। तो क्रिस्टीन उसे बताता है कि मेरी रियल मॉम जो है उनकी डेथ हो चुकी है और जिस मॉम से तुम मिली हो वो तो मेरी स्टेप मॉम है। मेरी रियल मॉम एक पेलन नायिका थी और उनके जाने के बाद से ही मुझे किसी को भी दर्द देना या खुद को दर्द देना बहुत अच्छा लगता है। और दोस्तों ये चीज हम उसकी ही बॉडी पर देख पा रहे हैं कि उसकी बॉडी पर बहुत सारे घाव के निशान होते हैं जो उसने खुद को ही दिए थे। क्रिस्टीन एक तरफ उससे प्यार तो बहुत करती है, पर दूसरी तरफ वो खुद पर टॉर्चर कैसे करवा सकती है, इसलिए वो डिसाइड करती है कि वो अब उससे मिलेगी ही नहीं। उसका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है तो वो वापस जा रही है अपनी मॉम के पास। दूसरी तरफ क्रिस्टीन है जो बेचारा उससे ना मिलने की वजह से बड़ा परेशान है और यहाँ पर एना भी उससे ना मिलने की वजह से बहुत परेशान है। इसी चलते एक दिन जब उनकी टेक्स्ट पर बात हो रही थी तो अगले ही दिन क्रिस्टीन उससे मिलने के लिए उसकी मॉम के पास पहुंच जाता है। यहाँ पर वो उसे अपने प्राइवेट प्लेन में बैठा करके पूरे शहर की सैर करवाता है, पर वो ज्यादा समय तक वहाँ पर नहीं रुक सकता था, इसलिए अगले ही दिन वो वापस चला आया अपनी सिटी में। सैया जी के जाने के बाद लैला का भी मन नहीं लग रहा था तो वो अगले ही दिन फिर से सैया जी से मिलने पहुंच जाती है। यहाँ पर सैया जी से मिलने के बाद वो दोनों पलंग हिलाते हैं, परंतु एना को इस चीज से बिल्कुल भी मजा नहीं आया क्योंकि क्रिस्टीन बस उसके साथ ही पेलन कार्यक्रम कर रहा था, पर एना को उसे टच तक करने नहीं देता। ये बात एना को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, तो वो उससे आकर बोलती है कि ये क्या बात होती है, मुझे भी तो टच करने का हक है। पर क्रिस्टीन उसे इस बात के लिए मना कर देता है। एना को लगा कि शायद उसने कॉन्ट्रैक्ट पर साइन ही किया है, इस वजह से वो ऐसा कर रहा है, परंतु क्रिस्टीन इस बात को भी क्लियर करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे बस ऐसे ही पसंद है और मुझे लोगों को टॉर्चर करना भी अच्छा लगता है। एना जो कि बहुत गुस्से में आ गई है तो वो उससे कहती है कि ठीक है, तुम्हें टॉर्चर करना अच्छा लगता है ना तो तुम मुझ पर करो, जैसे चाहते हो वैसे करो। जिसके बाद क्रिस्टीन भी उसकी बात मान करके उसे रेड रूम में लाता है और यहाँ पर वो एक हंटर की हेल्प से उसके साथ टपाटप करता है। इस वजह से हंटर की चोट से उसे बहुत दर्द हुआ और एना को रियलाइज हो जाता है कि उसके साथ रिलेशनशिप में आने पर उसे कितना दर्द झेलना पड़ेगा, इसलिए वो अगले ही दिन सब कुछ छोड़ छाड़ के वापस अपनी मॉम के पास चली जाती है। क्रिस्टीन ने उसे रोकने की कोशिश भी की, परंतु वो नहीं रुकती और उससे कभी ना मिलने का प्रॉमिस करके वहां से चली जाती है। जिसके साथ ही ये मूवी भी यहीं पर एंड हो गई। दोस्तों वैसे आपको बता दूं कि इसका पार्ट टू और पार्ट थ्री भी अवेलेबल है, अगर आप चाहो तो उसको भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। और जाते जाते एक छोटा सा सॉरी दोस्तों, इस समय जिंदगी के फड़वे लगे पड़े हैं तो भाई इस समय शायरी लिखने का या कुछ भी फनी करने का बिल्कुल भी मूड नहीं हो रहा है, इसलिए I know कि आप मेरी शायरी को या मेरे वाले वो फनी वर्ड्स को मिस कर रहे होगे, पर प्लीज मेरे भाई बस एक दो दिन की बात है, आपसे बस इतनी ही उम्मीद कर रहा हूँ कि थोड़ा प्यार सपोर्ट दिखा दो। चैनल काफी दिक्कतों से होकर गुजर रहा है, हमें बस आपका ही सहारा है, अगर आप शेयर नहीं करोगे तो कौन करेगा। इसलिए प्लीज़ वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिए, नीचे कोई भी छोटा सा कमेंट कर दीजिए या इसका पार्ट टू या पार्ट थ्री के लिए ही रिक्वेस्ट कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। इससे थोड़ा सा बूस्ट मिलेगा और हो सकता है चैनल सही हो जाए। हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा या हमारे न्यू वाले चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो या मुझे देखना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। Thank you, bye bye, signing off.